वज़न कम करने के लिए अगर आप डाइटिंग के बारे में सोच रहे हैं तो डिलीवरी के बाद ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि हमें रिकवरी के लिए प्रॉपर डाइट की ज़रूरत होती है। साथ ही अगर हम ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं तो हमें बार बार और जल्दी जल्दी भूख लगती है। अगर हम एक्सरसाइज के बारे में सोचें तो बेबी के साथ एक्सरसाइज करने का भी समय नहीं मिल पाता है। तो ऐसे में हम कैसे अपना वज़न कम कर सकते हैं बहुत ही सरल और आसान तरीके से। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Baby Care Family पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे तरीकों के बारे में, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आपको आपस में नहीं खाना चाहिए, कुछ ऐसे फूड्स हैं जिनको आपको अवॉइड करना चाहिए और उनके स्थान पर कुछ और लेना चाहिए, जिससे आप अपना वज़न बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसानी से कम कर सकते हैं। एक महिला के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डिलीवरी के बाद अपने वज़न को वापस से कम करना और वापस से अपनी पुरानी शेप में आना, क्योंकि अगर हम अपना ध्यान नहीं देते हैं और अगर हमारा वज़न बहुत अधिक बढ़ जाता है तो हमें डिलीवरी के बाद बहुत अधिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको पूरी और सही जानकारी मिल सके। तो जानते हैं वे कौन-कौन से भोजन हैं जिन्हें हमें एक साथ नहीं लेना और जिन्हें हमें रिप्लेस करके उनके स्थान पर कुछ और लेना चाहिए। नंबर वन, अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको अपनी डाइट से चाय कॉफ़ी को अवॉइड करना होगा। पर बहुत सारे लोग चाय और कॉफ़ी को एकदम से अवॉइड नहीं कर पाते, एकदम से बंद नहीं कर पाते। तो आपको कभी भी चाय और कॉफ़ी के साथ बिस्किट, टोस्ट या ब्रेड नहीं लेना चाहिए। कोई भी शुगर का आइटम आपको चाय के साथ नहीं लेना चाहिए। इससे आपके वज़न और आपके शरीर पर बहुत अधिक असर पड़ता है। अगर आप चाय अवॉइड कर सकते हैं तो चाय के स्थान पर आपको ग्रीन टी लेनी चाहिए, लेमन ग्रास टी आप ले सकते हैं। साथ ही पानी में अदरक और अजवाइन को अच्छे से उबाल कर उसको चाय की तरह पी सकते हैं। कहा जाता है डिलीवरी के बाद आपको एक से डेढ़ महीने अदरक और अजवाइन का पानी लेना चाहिए। ये आपकी बॉडी को हील करने का भी काम करता है, साथ ही हमारे ब्रेस्ट मिल्क को बढ़ाने का काम भी करता है। इसी के साथ आप पानी में जीरे को उबालकर भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं चाय के रूप में। इसका इस्तेमाल करने से डिलीवरी के बाद आपको हीलिंग में हेल्प मिलती है, आपको ब्रेस्ट फीडिंग में हेल्प मिलती है। साथ ही जीरा आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करता है, जिससे आपका वजन जल्दी और आसानी से कंट्रोल होता है। इसीलिए आप जीरे का पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बार आप देखेंगे कि जीरे का पानी लेने की एडवाइस आपको बहुत सारे लोग देते हैं। अगर आप डॉक्टर से भी पूछेंगे तो वो भी आपको जीरे पानी का फायदा ज़रूर बताएंगे।
तो आप वज़न कम करने के लिए जीरे को पानी में उबालकर उसको चाय की तरह पी सकते हैं। इससे आपका वज़न भी कम होता है, आपको एनर्जी भी मिलती है। साथ ही अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं तो उसमें भी आपको मदद मिलती है। नंबर टू, शुगर और सोडा वाले ड्रिंक्स। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको ऐसी कोई भी ड्रिंक नहीं लेनी है जिसमें शुगर की मात्रा हो या सोडे की मात्रा हो। बाहर मिलने वाले जितने भी पैकेट बंद जूस होते हैं या सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं, कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं, इन सभी में सोडा और हाई शुगर मिला होता है जो आपके वज़न को बढ़ाने का काम करता है। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको अपनी डाइट से शुगर और सोडे को अवॉइड करना चाहिए। आपको चीनी की जगह गुड़ और शहद का इस्तेमाल करना है अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं। साथ ही चीनी हमारे हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है तो आपको चीनी की जगह गुड़ का ही इस्तेमाल करना चाहिए। आपको मीठा भी थोड़ा कम लेना चाहिए अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो। नंबर थ्री, प्रोसेस्ड फ़ूड और स्नैक्स। मार्केट में मिलने वाले जितने भी प्रोसेस्ड फ़ूड होते हैं जो पैकेट बंद आते हैं, उन सभी को आपको अपनी डाइट से हटाना होगा क्योंकि ये सारी ही चीज़ें हमारा वज़न बढ़ाने में हेल्प करती हैं। तो आपको बाहर का जितना भी पैकेट बंद फ़ूड है, प्रोसेस्ड फ़ूड है, इसको अपनी डाइट से अवॉइड करना चाहिए। साथ ही स्नैक्स जैसे आप कुकीज़ देख लीजिए या कुछ बेकरी आइटम्स देख लीजिए, ये सारी ही चीज़ें हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छी नहीं होती और हमारा वज़न भी बढ़ाती हैं। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको प्रोसेस्ड फूड और बेकरी फूड्स अपनी डाइट से अवॉइड करने चाहिए। इन सभी फूड्स में हाई कैलोरी होती है, वसा की बहुत अधिक मात्रा होती है और शुगर की बहुत अधिक मात्रा होती है। साथ ही इनमें पोषक तत्वों की बहुत अधिक कमी होती है जो हमारे शरीर के लिए अच्छे नहीं होते हैं। इसलिए आप इन सभी चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं। इनके स्थान पर आप फल का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रोस्टेड मखाना ले सकते हैं, आप रोस्टेड चना ले सकते हैं, आप रोस्टेड परमल ले सकते हैं, आप पोहा अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, आप खजूर और छुआरे को भी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं पैकेट बंद फ़ूड की जगह। नंबर फोर, अधिक ऑयली खाना या फास्ट फ़ूड, इन सभी को आपको अपनी डाइट से अवॉइड करना चाहिए। बहुत अधिक ऑयली खाना, ये जो फास्ट फ़ूड होता है, इस प्रकार के भोजन में बहुत अधिक मात्रा में वसा होती है, कैलोरी होती है, साथ ही सोडियम की बहुत अधिक मात्रा होती है जो आपके शरीर में सूजन पैदा कर सकते हैं, आपका वजन बहुत तेजी से बढ़ाएँगे, साथ ही आपको हार्ट से जुड़ी डिसीज भी होती हैं। इसीलिए आपको फास्ट फ़ूड या बहुत अधिक ऑयली खाना खाने से भी बचना चाहिए। इससे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, साथ ही आपका वजन भी कम होगा। इसके स्थान पर आप तर पर आप सादा और सिंपल भोजन ले सकते हैं। आप डोसा खा सकते हैं, इडली खा सकते हैं, आप उपमा ले सकते हैं, आप चीला ले सकते हैं। बाहर का फास्ट फ़ूड और ऑयली खाने से आप ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। ये सारी ही चीज़ें लो कैलोरी होती हैं, साथ ही आपके वज़न को कम करती हैं और आपके शरीर को फ़ायदा भी देती हैं।
नंबर फाइव, आपको हाई कैलोरी की स्वीट्स आइटम नहीं लेने हैं, जैसे आपको केक नहीं लेना, आपको आइसक्रीम नहीं लेनी, आपको पेस्ट्री नहीं लेनी है, आपको कोई कुकीज़ नहीं लेनी है, आपको रसगुल्ला, जलेबी और जो मिठाई होती हैं, ये सारी ही चीज़ें अपनी डाइट से अवॉइड करनी चाहिए। ये सारी ही चीज़ें वज़न को बढ़ाती हैं। इन सारी ही चीज़ों से आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम भी हो सकती है, इसीलिए आप इन सारी ही चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं। इनकी जगह पर आप घर पर खीर बना के ले सकते हैं, जिसमें आप चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप हलवा बना के खा सकते हैं, मगर उसमें भी आपको कम घी का इस्तेमाल करना है, साथ ही आपको चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल करना है। ऐसा करने से आपको स्वाद भी मिलता है और आपका वज़न ज़्यादा नहीं बढ़ता। नंबर सिक्स, कार्बोहाइड्रेट। कुछ ऐसे कार्बोहाइड्रेट हैं जो आपका वज़न बढ़ाने में बहुत ज़्यादा योगदान देते हैं। तो ऐसे कौन से भोजन हैं जिनमें बहुत अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है और जिसे आपको अपनी डाइट से अवॉइड करना चाहिए, जैसे ब्रेड, पास्ता, नूडल्स, इन सारी ही चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। साथ ही आपको अपनी डाइट में चावल को भी कम करना है। आपको चावल छोड़ना नहीं है, आपको चावल कम करना है। इसके स्थान पर आप रोटी, सब्जी, दाल इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्राउन राइस, साबुत अनाजों का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर सेवन, आपको ट्रांस फैट को भी अपनी डाइट से अवॉइड करना होगा। ट्रांस फैट, आपको बाहर का कोई भी तला भुना खाना नहीं खाना चाहिए। क्या आप जानते हैं अगर हम घर पे पकौड़ियाँ बनाते हैं या कोई भी चीज़ तेल में तलकर बनाते हैं, अगर तेल बहुत अधिक मात्रा में पक चुका है, बहुत अधिक मात्रा में गर्म हो चुका है, तो उसके बाद वो तेल ट्रांस फैट में कन्वर्ट हो जाता है। इसीलिए आपको ज़्यादा ऑयली खाना नहीं खाना है, बाहर का कोई भी ऑयली फूड नहीं लेना है और आपको कोई भी ऐसा प्रोडक्ट नहीं लेना है जिसमें ट्रांस फैट की मात्रा मौजूद हो। ये आपके वज़न को बढ़ाता है, आपको अस्वस्थ करने का काम करता है। इसीलिए आप ट्रांस फैट को अवॉइड कीजिए। आपको ऑयली नहीं खाना, आप इसके स्थान पर घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप रोटियों पे घी लगा के ले सकते हैं, आप कुछ फ्रूट्स ले सकते हैं, कुछ ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको एवोकाडो अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। आप बीजों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, जैसे कद्दू के बीज, चिया के बीज, अलसी के बीज। आप तिल के बीजों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। बीज खाने से हमें बहुत अधिक फ़ायदा मिलता है, इनमें मौजूद न्यूट्रिशंस हमें मिलते हैं, तो आप इनको अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं और ऑयली फूड्स को अपनी डाइट से अवॉइड कर सकते हैं।
इसी के साथ जब आप सुबह मॉर्निंग में उठते हैं तो आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते, मगर आपको स्ट्रेचिंग करनी चाहिए। आप बेड पे ही बैठे बैठे स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। अगर आप उठकर नीचे गए हैं तो आप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। आपको दो से तीन मिनट ही स्ट्रेचिंग करनी है, इससे भी आपकी बॉडी में बहुत पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। इसी के साथ आपको अपना भोजन सीमित करना चाहिए। जैसे अगर आप चार रोटियां खाते हैं और एक कटोरी सब्जी खाते हैं तो आपको दो रोटी और दो कटोरी सब्जी लेनी है। आपको अपनी डाइट में सब्जी ज़्यादा रखनी है, रोटी को कम करना है। अगर आप दाल और चावल भी खा रहे हैं तो आपको चावल कम करना है और दाल की मात्रा को बढ़ाना है। ऐसा करने से आपका हेल्थ अच्छा होगा और आपका वज़न कम करने में भी आपको हेल्प मिलेगी। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आपको नॉनवेज सिंगल खाना चाहिए, यानी कि आपको नॉनवेज के साथ रोटी या चावल नहीं लेना है, आपको सिर्फ नॉनवेज ही लेना है। नॉनवेज एक ऐसी चीज़ है जिसे डाइजेस्ट होने में 24 घंटे या उससे अधिक समय भी लगता है, इसलिए अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आपको दिन का समय चूज़ करना चाहिए नॉनवेज खाने के लिए। मगर अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आप नॉनवेज को अवॉइड भी कर सकते हैं, अगर आप कर सकते हैं तो। इसी के साथ आप अपनी डाइट में सैलेड को शामिल कीजिए। जब आप स्नैक्स खाते हैं तो वहाँ पर आप हेल्दी सैलेड ले सकते हैं, इससे भी आपकी बॉडी को हेल्प मिलेगी और आपका वज़न कम करने में आपको मदद मिलेगी। आशा करती हूँ हमारी इस वीडियो से आपको मदद ज़रूर मिली होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो प्लीज़ comment करके ज़रूर लिखिएगा। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर हमारा बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको प्रेगनेंसी और पेरेंटिंग से जुड़ी ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहें। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।